Hey everyone, welcome to my cooking blog. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। आज मैं बना रही हूँ पोहा। पोहा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले रखा है सौ ग्राम पोहा। सबसे पहले मैं पोहा को धो दूँगी। पोहा को धोने वक्त पोहा को पानी में ज़्यादा देर नहीं रखना है, इसका पानी तुरंत निकाल देना है, नहीं तो पोहा ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। मैंने पोहा को धो दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नींबू का रस, जिससे यह चिपकेगा नहीं, बिल्कुल खिला खिला बनेगा। नींबू के रस को पोहे में अच्छे से मिक्स कर लें और 10 मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ दें। अब मैं लूँगी यहाँ पे एक कढ़ाई। गैस की फ्लेम ऑन करके कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ऐड करके मूंगफली को रोस्ट कर लूँगी। मूंगफली के अच्छे से रोस्ट हो जाने के बाद मूंगफली को किसी बर्तन में निकाल के ठंडा होने के लिए रख दें। मैंने यहाँ पे पोहा बनाने के लिए चार से पाँच प्रकार की सब्जियाँ ली हैं। सब्जी में मैंने ले रखा है एक प्याज, एक छोटा टुकड़ा गाजर, एक मीडियम साइज आलू, छोटा सा शिमला मिर्च, एक टमाटर, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा मटर। तो चलिए बनाते हैं पोहा। पोहा बनाने के लिए मैंने गैस की फ्लेम ऑन करके कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल के अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा राई, एक कटा हुआ प्याज, दो कटी हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ गाजर, एक कटा हुआ आलू, थोड़ा सा कटा हुआ शिमला मिर्च, एक कटा हुआ टमाटर और थोड़ा सा मटर के दाने। अब यहाँ पे आपके पास जो भी सब्जी नहीं है उसे आप स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक और करछी को चलाते हुए दो मिनट तक या फिर सब्जियों का थोड़ा कच्चापन जाने तक पकाऊंगी। सब्जियाँ हल्की सी पक गई हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी पोहा। पोहा को सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करके इसमें ऐड करेंगे मसाले। मसाले में मैंने लिया है एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और स्वादानुसार नमक। अब पोहा और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करछी को लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक पकाएंगे, जब तक कि पोहे का कलर सेम ना हो जाए। अब हमारा पोहा बिल्कुल रेडी है। ऊपर से इसमें ऐड करेंगे मूंगफली जो हमने रोस्ट करके रखी थी। मूंगफली को पोहे में अच्छे से मिक्स कर लें। अब हमारा पोहा बिल्कुल रेडी है। देखिए कितना खिला खिला बना है। अब इसे सर्व करें और इंजॉय करें। आपको यह रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अभी के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।